शिवपुरी के वाड तरमांग को 49 में आज एक अप्रेल से खुलने वाली नई शिराब की दुकान के विरोध में पुरूस सहीत महिलाओं ने विरोध प्रदर्शन कर जमकर नारेबाजी की प्रदर्शन कर रही महिलाओं का कहना है कि शिराब ठेकेदार द्वारा स्कूल के पास शिराब की दुकान खोली गई है स्कूल से शिराब की दुकान की दूरी महच 59 मिटर है उनके बेटे बेटियां स्कूल में पढ़ने जाते हैं उन पर इसका गलत असर पड़ेगा शिराब की दुकान पर हंगामे की सुषना मिलते ही मौके पर आपकारी अमला मैद दल बल के साथ पहुचा बढ़ते हंगामे को देख आपकारी भाग ने शिराब की दुकान को बंद करा दिया शुपूरी से यूसफ खान की रिपोर्ट अज बाद नमर उप्टिस में सराब की दुकान को अटाने को लिए प्रदर्सन किया गया था क्या निशकार से नकाला से इस दुकान को आपत्र इसतापित करवाना था और यह होना था लेकिन आज इनों नहीं दुकान इस्तापित किये अब चुब यहां सपास यहां पर जन्संग क्या है और लोगों को आना जाना रहता है ऐसे लोगों को दौरा बताया गया महिलाई भी निकलती है बच्चे भी निकलते हैं चाहते भी निकलते हैं तो ऐसी स्थिती में एक दुकान को अन्यत्र इसताफित करने के लिए और करवाएंगे अच्छा सर कहां चूक रही यह 49 मीटर के दाएरे में पहले निरिक्षण किया गया था वह बताया भी यह था इसको आपत्र इसताफित करवाना है च कर रही हूं बाट 49 ठकरपुरे में कलारी कुन्ने पर रखी जा रही हो आपर गवर्मेंट स्कूल है तो बच्चे पढ़ेंगे का उनकी गाली दुलोच सुनेंगे बेटी हमारी उसी गली से गुजर रही है टेक्सी का इस्टेंड लगा हुआ है टेक्सी का बेट कर रही है जब तक अगर टेक्सी का बेट कर रही है जब तक कोई कलारी वाला आकर उसे लड़की इसे गाली भी दे सकता है अगर मैं बेट कर रही हूँ तो ऐसा मैं अकेली भी कड़ी हूँ तो किसी की बैक्ति की दारुबाले की मत पढ़ सकती है कि मुझे गाली दे के वी चला जाए चला जाए इसलिए मेरा कहना है कि यहां पर मैं कलारी नहीं लगन दूंगी नहीं लगन दूँ चाहला मुझे कुछ भी करना पड़े मैं यहां पर कलारी नहीं रखने दूँ आपके दोहरा और परानी कलारी ती तो वहां से भी मेरी कलारी का मैंने भी असी बहुत आज बादा किया था नबे दिन में आज मुझे दो साल हो रहे हैं दो साल मैं कोई जवाब नहीं दिया इसलिए अगर उहां से उठाकर उन्हे हैं यहां पर रख दीया शाली को रहने दूंगी तो मैं नहीं रहनां जूँनघ आप देख रहे हमारा चेनल 24 नीूस हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भुलें